हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे नए यूट्यूब चैनल gkclass में। दोस्तों आज हम मौलिक अधिकार से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला Question. आज का पहला Question है, savidhan के अनुच्छेद 25 से कितने तक धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन है? आपके ऑप्शन है ए 27, बी 28, सी 29 या डी 30। तो धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन जो है यह 25 से 28 तक है। ऑप्शन बी यह करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले Question की तरफ। अगला Question है, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब खत्म किया गया? आपके ऑप्शन है ए 1976 में savidhan के 42वें संशोधन द्वारा, या ऑप्शन बी 1978 में savidhan के 44वें संशोधन द्वारा, ऑप्शन सी 1978 में savidhan के 42वें संशोधन द्वारा, या ऑप्शन डी 1973 में savidhan के 44वें संशोधन द्वारा। तो बात करें संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब कब खत्म किया गया, तो यह खत्म किया गया 1978 में savidhan के 44वें संशोधन द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखते अगला Question. अगला Question है, निम्नलिखित मौलिक अधिकार में किसको बी आर अंबेडकर ने savidhan की आत्मा की संज्ञा दी है? आपके ऑप्शन है ए समानता के अधिकार, बी संपत्ति के अधिकार, सी धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार, या ऑप्शन डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो बात करें भीमराव अंबेडकर ने किसको savidhan की आत्मा कहा है, तो यह कहा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले Question की तरफ। अगला Question है, भारतीय savidhan के अनुच्छेद 29 का संबंध है। आपके ऑप्शन है ए सम, समानता के अधिकार से, बी धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से, सी अल्पसंख्यकों के अधिकार से, या ऑप्शन डी संपत्ति के अधिकार से। तो बात करें अनुच्छेद 29 की, तो इसका संबंध जो है अल्पसंख्यकों के अधिकार से है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले Question की तरफ। अगला Question है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? आपके ऑप्शन है ए अनुच्छेद 19, बी अनुच्छेद 22, सी अनुच्छेद 24 या अनुच्छेद 25। तो बच्चों के शोषण से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? तो यह संबंधित है
ऑप्शन सी अनुच्छेद 24 करेक्ट हो जाएगा।
बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन कौन कर सकता है? तो आपके ऑप्शन है ए लोकसभा, बी राज्यसभा, सी सर्वोच्च न्यायालय या डी संसद। तो मौलिक अधिकारों में संशोधन कौन कर सकता है? तो यह कर सकता है संसद। ऑप्शन डी यह करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला है, भारतीय संविधान में अस्पृश्यता का उन्मूलन संबंधित है। आपके ऑप्शन है ए अनुच्छेद पंद्रह, बी अनुच्छेद सोलह, सी अनुच्छेद सत्रह या ऑप्शन डी अनुच्छेद अठारह। तो अस्पृश्यता का उन्मूलन जो है यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो कहा गया अनुच्छेद सत्रह। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों को आपके ऑप्शन है निलंबित नहीं किया जा सकता है, आपके ऑप्शन बी है निलंबित किया जा सकता है, ऑप्शन सी किसी भी उपस्थिति को निलंबित नहीं किया जा सकता, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन बी निलंबित किया जा सकता है सही हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है। आपके ऑप्शन है अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक, ऑप्शन बी अनुच्छेद तेरह से छत्तीस तक, या ऑप्शन सी अनुच्छेद पंद्रह से उनतालीस तक, ऑप्शन डी अनुच्छेद सोलह से चालीस तक। तो बात करें मौलिक अधिकारों की तो इनका वर्णन किया गया है अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? आपके ऑप्शन है भारत के सभी न्यायालयों को, ऑप्शन बी संसद को, ऑप्शन सी राष्ट्रपति को, या ऑप्शन डी सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालयों को। तो बात करें मौलिक अधिकारों को लागू करने की जो शक्ति है वह सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को दी गई है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? आपके ऑप्शन है ए समानता का अधिकार, ऑप्शन बी स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन सी संपत्ति का अधिकार, या ऑप्शन डी धर्म का अधिकार। तो कौन सा जो अधिकार है वो मौलिक अधिकार नहीं है? तो यह हो जाएगा आपका संपत्ति का अधिकार। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? आपके ऑप्शन है ए अनुच्छेद 16, ऑप्शन बी अनुच्छेद 19, ऑप्शन सी अनुच्छेद 22 या ऑप्शन डी अनुच्छेद 31। तो बात करें प्रेस की स्वतंत्रता की तो किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो यह संबंधित है अनुच्छेद 19। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार। आपके ऑप्शन है मूल अधिकार है या ऑप्शन बी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है, ऑप्शन सी संवैधानिक अधिकार है या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर बात करें शिक्षा के अधिकार की तो यह एक मूल अधिकार है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की बात करें तो भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी सात या ऑप्शन डी आठ। तो कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे नागरिकों को? तो यह प्रदान किए गए थे सात। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख मिलता है? आपके ऑप्शन है ए भाग दो, ऑप्शन बी भाग तीन, ऑप्शन सी भाग चार, ऑप्शन डी भाग पाँच। तो संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार का वर्णन मिलता है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, सब्सक्राइब तथा कमेंट जरूर करें।